इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. St. Paisal 5 Tablet का इस्तिमाल Alzheimer की बीमारी के mild से moderate स्थर के dementia के इलाज के लिए किया जाता है. यह एक बरती बीमारी होती है जो धीरे-धीरे आपकी memory और सोच पर असर डालती है. यह इस बीमारी का इलाज नहीं करता है लेकिन स्मृती, सतर्प्ता और अन्य लक्षणों को ठीक करने में मदद कर सकता है. St. Paisal 5 Tablet कैसे लेना है? इस बारे में आपके डॉक्टर आपको विस्तार से समझाएंगे. आप इसे खाने के साथ ले सकते हैं. अच्छा होगा कि रात को सोने से पहले. अधिक्तम लाब पाने के लिए निर्देशों का ध्यान से पालन करें. आपकी व्यक्तिकत जरूरतों के अनुसार डोस समय समय पर बदल सकती है. लक्षनों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है. तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें. डॉक्टर से परामर्श किये बिना आपको इस दवा का सेवन बंद नहीं करना चाहिए. इस दवा के कुछ सामानने साइड इफेक्ट में मिचली आना, डायरिया, यानी की दस्ट, नीन ना आना, उल्टी, मानस्पेशियों में एंठन, ठकान और वजन घटना, यानी की एनोरेक्सिया, शामिल हैं. अपने आपको हाइडरेटर रखने के लिए बहुत सारे तरल पीएं. इलाज की शुरुवात के दौरान या जब आपकी खुराक बढ़ाई जाती है, तो आपको अकसर साइड इफेक्ट हो सकते हैं. आम तोर पर, जैसे जैसे आपके शरीर को सेन पेजल पांच टेबलेट की आदत हो जाती है, साइड इफेक्ट धीरे धीरे दूर होते जाते हैं. अगर वे गंभीर हैं या ठीक नहीं हो रहे हैं, तो आपको अपने डौक्टर से संपर्ख करना चाहिए. यदि आपको कभी भी हिर्दय की समस्या, पेट में अलसर, मिर्गी या अस्थमा रहा है तो सेन पेजल पांच टेबलेट का उप्योग करने से पहले आपक दौक्टर को इस बारे में बताएं. गर भावस्था के दौरान यह दवा केवल तभी ली जानी चाहिए अगर सलाह दी जाए. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.